हेलो गाइज, मैं नेशनल एथलीट अंकित शर्मा, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल Information Adda पे। गाइज, Income Tax की तरफ से एक sportsquota bharti निकल के आई, जो कि आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हो। गाइज, ये KARNATAKA GOA REGION Bengaluru की तरफ से निकल के आई है। बात करें पोस्ट की guys, inspector of income tax और tax assistant and multitasking staff की ये पोस्ट निकल के आई है। गाइज, अभी शॉर्ट नोटिस जारी हुआ है, अभी ऑफिशियल नोटिफिकेशन नहीं आया है। जैसे ही आता है आपको मेरे चैनल पे मेरे द्वारा आपको सरलतापूर्वक बता दिया जाएगा। गाइस, अब बात करें गाइस इसकी लास्ट डेट की, 30/11/2022 रहने वाली है। गाइस, 30/11/2022 से पहले पहले आपको ये फॉर्म फिल करना है। प्लस गाइस, इसकी जो क्रिया ऑनलाइन नहीं है अप्लाई करने की, इसको ऑफलाइन फार्म फिल किया जाएगा। आपको 30/11/2022 से पहले पहले आपको फार्म फिल करके भेजना है। और अब बात करें गाइस जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन, जैसे अभी मैंने पीछे बताया कि ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी नहीं हुआ है, 15 से 20 अक्टूबर के बीच में आप ये जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है Income Tax का Bengaluru का जारी कर दिया जाएगा। और आप W W dot income tax Bengaluru dot O R G पे भी जाके इसकी जो Offical Website है Bengaluru की Income Tax की, वहाँ से भी आप ऑफिशियल नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हैं। गाइस, जो स्टेट मेडलिस्ट है और स्टेट पार्टिसिपेशन है, डिस्ट्रिक्ट मेडलिस्ट है और डिस्ट्रिक्ट पार्टिसिपेशन वाले इसमें अप्लाई ना करें, अपना टाइम वेस्ट ना करें। क्योंकि गाइज, जैसे कि मैं हर वीडियो में बताता हूँ, जो जैसे कि आपको पता है मैं स्पोर्ट्स रिक्रूटमेंट बताता हूँ, जो भी C S F, B S F, railway, income tax, जो नॉर्मल कोटा के अंदर भी आती है, प्योरली जो रिजर्व होती है स्पोर्ट्स कोटा की, वो भी आपको टाइम टू टाइम मेरे द्वारा बताया जाता है। प्लस जो ये रिक्रूटमेंट निकलती है गाइज, जैसे कि जो इंटरनेशनल पार्टिसिपेशन है या इंटरनेशनल मेडलिस्ट है या नेशनल मेडलिस्ट है या नेशनल पार्टिसिपेशन है, गाइस जो इंटरनेशनल मेडलिस्ट है और नेशनल मेडलिस्ट है उनको ज़्यादा प्रायोरिटी दी जाती है, उनको पहले रखा जाता है बजाय स्टेट मेडलिस्ट स्टेट पार्टिसिपेशन की। ठीक है, तो गाइस आपका आप फॉर्म फिल कर दो, कोई दिक्कत नहीं, आपका फॉर्म भी एक्सेप्ट हो जाएगा। क्योंकि जो इनको करने होते हैं कि जो बच्चे जेन्युइन है, ठीक है, जो स्टेट मेडलिस्ट भी है, इनका फॉर्म एक्सेप्ट तो कर लेते हैं बट उनका सिलेक्शन नहीं हो पाता। क्यों नहीं हो पाता? क्योंकि गाइस आगे जो प्रोसेस रहता है, जैसे कि ट्रायल स्किल होती है, फिर बाद में अचीवमेंट, जैसे रेलवे के अंदर हर रिक्रूटमेंट के अंदर अचीवमेंट के हिसाब से स्पोर्ट्स कैंडिडेट को सिलेक्शन किया जाता है। ठीक है, तो गाइस स्टेट मेडलिस्ट जो होते हैं, जो इंटरनेशनल पार्टिसिपेशन मेडलिस्ट होते हैं, उनको ज़्यादा प्रायोरिटी दी जाती है, क्योंकि भाई गाइस उनके पास ज़्यादा बड़ी अचीवमेंट होती है, ठीक है, बजाय स्टेट मेडलिस्ट के। ठीक है, तो जो स्टेट पार्टिसिपेशन है, जो स्टेट मेडलिस्ट है या डिस्ट्रिक्ट पार्टिसिपेशन या डिस्ट्रिक्ट मेडलिस्ट है, वह इसमें अप्लाई ना करें, प्लस अपना टाइम वेस्ट ना करें। ठीक है गाइस, और जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन जैसे ही जारी होता है गाइस, आपको मेरे द्वारा आपके चैनल पे मेरे द्वारा उपलब्ध करा दिया जाएगा सरलतापूर्वक। और प्लस गाइस उसमें जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन में इसमें शॉर्ट नोटिस में जारी नहीं किया गया कि इन पोस्टों में कितनी वैकेंसी है और कौन-कौन से गेम की इसमें वैकेंसी निकल के आई है, ठीक है। और जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी होगा उसके अंदर सारा प्रोसेस रख लिख लिखा होगा कि इस पोस्ट में इतनी वैकेंसी है, INSPECTOR में इतनी है, TAX ASSISTANT में इतनी है, MULTI TASKING में इतनी वैकेंसी निकल के आई है, प्लस इन इन गेमों की वैकेंसी है, ठीक है। उन गेमों से जो रिलेटेड होंगे वही इसमें अप्लाई करें। और जैसे मैंने अभी पीछे बताया कि ऑफलाइन इसकी जो क्रिया रहेगी अप्लाई करने की, 30/11/2022 से आपको फार्म फिल करना होगा। अभी इसको आपको फार्म फिल नहीं करना क्योंकि गाइस अभी पता नहीं लगा है कि कौन-कौन से गेम निकल के आएँगे, ठीक है। तो गाइस इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें जो sportsquota, जो स्पोर्ट्स कैंडिडेट है, ताकि इसको फार्म फिल भी कर सके और सरलता इसको भाग प्लस इसमें सिलेक्शन आपका हो सके, ठीक है। और गाइस जो INSPECTOR है, TAX ASSISTANT है, MULTI TASKING है, सारा प्रोसेस बताऊंगा जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन के अंदर जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या रहेगी, एज लिमिट क्या रहने वाली है इसमें। जैसे ही ऑफिशियल नोटिफिकेशन आता है आपको सारा प्रोसेस बता दे-, दिया जाएगा मेरे द्वारा, ठीक है। तो गाइस इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक करें और जो व्यूअर्स हमारे चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि गाइस आपको पता है मैं कोई भी रिक्वायरमेंट होती है C S F, B S F, railway, income tax की जो नॉर्मल कोटा होता है उसके अंदर भी जो sportsquota प्योरली निकल के आती है रिजर्व, वो भी आपको टाइम टू टाइम मैं अपडेट करता हूँ। तो गाइस मुझे बिल्कुल निराश ना करें, सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। THANKS FOR WATCHING। मिलते हैं अगली स्पोर्ट्स रिक्रूटमेंट के साथ। जय हिंद, जय भारत।